नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों अभी हम लोग देखने जा रहे हैं बिहार राशन कार्ड धारक को कैसे अपना मोबाइल नंबर को लिंक कर देना है, कौन सा साइट के माध्यम से लिंक करना है और अगर लिंक कर लीजिएगा आप लोग तो आपका राशन आते ही आपके मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम लोग देखेंगे कि कैसे अपना मोबाइल नंबर को हर एक राशन कार्ड धारक को लिंक कर लेना चाहिए, ताकि जैसे ही राशन आपका मिलने लगेगा, आ जाएगा, वैसे ही आपको मैसेज आ जाएगा आपके मोबाइल पे। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए, हर एक ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ Share कर दीजिए ताकि हर एक राशन लेने वाले लोगों को ये अपडेट मिल जाए। और दोस्तों अगर ये आप चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो इस चैनल को Subscribe कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए हमेशा सही और अच्छा वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों लेटेस्ट अपडेट के लिए, जानकारी के लिए इस चैनल को आप लोग Subscribe कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि कैसे अपना मोबाइल नंबर को लिंक करना है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ पे जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा आप लोग रिडायरेक्ट हो जाइएगा इस साइट पे। यहाँ पे साइट पे रिडायरेक्ट होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है होम, होम के बगल में लिखा हुआ है सर्विसेज। तो दोस्तों आपको करना है सर्विसेज पे क्लिक। सर्विसेज पे क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं रजिस्टर योर मोबाइल। यहाँ पे और भी बहुत सारा ऑप्शन है, पर आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको रजिस्टर योर मोबाइल का ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। रजिस्टर योर मोबाइल के ऑप्शन पे आप लोग जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने ये पेज खुल के आ जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है citizen registration for PDS alert. तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है सिटीजन डिटेल, उसके नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है डिस्ट्रिक्ट। डिस्ट्रिक्ट में आपको अपना ज़िला को चयन कर लेना है। ज़िला को चयन करने के बाद दोस्तों दिया हुआ है बगल में ब्लॉक, किस ब्लॉक के अंतर्गत आप आते हैं आपको अपना ब्लॉक को चयन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों दिया हुआ है FP shop. FP shop में दोस्तों यहाँ पे आप जहाँ से राशन लेते होंगे उनका नाम को खोजना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको नाम मिलने में दिक्कत हो रहा है तो आप अपना जहाँ से राशन लेते हैं वहाँ पे जाएंगे तो एक पीला कलर का बोर्ड वहाँ पे चिपका हुआ रहता है। वहाँ पे उस बोर्ड पे आप लोग को देखना है, वहाँ पे उनका जो नंबर है, उनका दुकान का नाम जिसके नाम से लिया हुआ है वो दुकान का नाम और उसके बगल में बोर्ड पे नंबर दिया होगा उनका, उस नंबर को आप लोग को लिख लेना है और उसके अनुसार ये एफपी शॉप में आपको खोजना है। एफपी शॉप में खोजने के बाद उसको यहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों नीचे दिया हुआ है ऐड सिटीजन।
ऐड सिटीजन में देखिएगा नीचे तो दिया हुआ है कस्टमर नेम, कस्टमर नेम के बाद मोबाइल नंबर और चेक। तो दोस्तों कस्टमर नेम में आप कोई सा भी अपना परिवार का नाम डाल लीजिए। उसके बाद जिस मोबाइल नंबर पे आप ये मैसेज को मंगाना चाहते हैं उस मोबाइल नंबर को डाल लीजिए और यहाँ पे आपको चेक का जो निशान दिया हुआ वहाँ पे आपको टिक ही रहने देना है। उसके बाद ये जब आप भर लीजिएगा उसके बाद नीचे दिया हुआ है रजिस्टर, तो रजिस्टर वाले बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों नोट में लिखा हुआ है mobile number registered with this portal will receive the grain dispatch status for selected FP shop. जो भी मोबाइल नंबर यहाँ पे आप लोग रजिस्टर कीजिएगा उसी मोबाइल नंबर पे आपका जो राशन के दुकान पे राशन कब आ गया उसका मैसेज आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे रजिस्टर वाले बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है customer data submitted, customer data submitted. उसके बाद ब्लू कलर के बॉक्स में ओके दिया हुआ है, ओके पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं citizen registration for PDS alert के नीचे customer data submitted green colour में लिखा हुआ है। इसका मतलब कि आपका जो है डिटेल को सबमिट सक्सेसफुली हो गया और आपके मोबाइल पे अब जो है एसएमएस आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने देखा कि कैसे मोबाइल नंबर को रजिस्टर करना है। और दोस्तों एक नोटिफिकेशन यहाँ पे हम आप लोग के लिए पढ़ देते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग आम सूचना दिनांक तेरह छः दो हज़ार इक्कीस से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम अंतर्गत दो श्रेणियों के लाभुकों को माह जून 2021 में नियमित निर्धारित मात्रा एवं दर के अनुसार खाद्य वितरण किया जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका वितरण शुरू हो गया है। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है परिवार लाभुकों की श्रेणी ए ए वाई वाले परिवार को गेहूँ 14 किलो, चावल 21 किलो और कुल मिला के यहाँ पे देख सकते हैं 35 किलो। और पी एच एच कैटेगरी वाले को 2 किलो गेहूँ और 3 किलो चावल, तो कुल मिला के 5 किलो हुआ। दर प्रति जो है गेहूँ का दर दो रुपये है केजी और चावल का जो है तीन रुपये है। और दोस्तों उसके नीचे देखिए लिखा हुआ है इसके अतिरिक्त राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से आच्छादित सभी लाभुकों को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अंतर्गत माह जून 2021 में प्रति माह प्रति लाभुक पाँच किलो दो किलोग्राम गेहूं एवं तीन किलोग्राम चावल मुफ्त वितरित किया जा रहा है। सभी लाभुक माह जून 2021 में दोनों योजनाओं का खान अवश्य प्राप्त करें। पोर्टेबिलिटी के तहत लाभुकों को यह स्वतंत्रता है कि वह अपनी सुविधा से किसी भी जन वितरण प्रणाली की दुकान से प्राप्त कर सकते हैं। यदि किसी उचित मूल्य विक्रेता द्वारा उक्त निर्णय के अनुसार मुफ्त नहीं दिया जाता है तो निकटवर्ती अनुमंडल पदाधिकारी से या विभागीय टोल फ्री नंबर पे, यहाँ पे देख सकते हैं दो ठो टोल फ्री नंबर दिया हुआ है, अठारह सौ चौंतीस सौ छप्पन एक सौ चौरानवे। इस नंबर पे भी आप लोग कॉल करके अपना शिकायत को अपना राशन दुकान वाले के प्रति यहाँ पे आप शिकायत कर सकते हैं। अन्यथा एक और नंबर दिया हुआ है एक नौ छः सात, इस पर भी आप शिकायत कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे यही है अपडेट। इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने जाना कि कैसे जो है अपना ration कार्ड को मोबाइल नंबर से लिंक कर लेंगे ताकि राशन आते ही आपको आपके मोबाइल पे मैसेज मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है दोस्तों, वहाँ से जाकर आप लोग इस पे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो इसे Like कर दीजिएगा, हर एक लोगों के साथ Share कर दीजिएगा जो लोग राशन लेते हैं, ताकि उन लोग को भी ये अपडेट मिल जाए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करना ना भूलिएगा।